केंद सरकार द्वारा लगाए किरशी के तीन विधेवकों के खिलाफ किसान आक्रोशित हैं इसी कारण से भारतिय किसान यूनियन आज ग्रेटर नौइडा से होते हुए दिल्ली की आजाद पुरमंडी में परदर्शन करने निकले जिन्हें नौइडा दिल्ली बॉर्डर पर ही रोग दिया गया किसानों के लगाया गये बैरिकेट की वजह से नौइडा सेक्टर 14 से दिल्ली जाने वाली रोड पर लंबा जाम लग गया है इससे आने जाने वालों को खासी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है पुलिस द्वारा रोके जाने के बाद किसान सीमा पर ही सरकार के खिलाफ नारे आरोप है कि मोधी सरकार फसलों पर नियोंतम समर्थन मूली की विवस्था खत्म करना चाहती है और इसी के लिए बिल लेकर आई है उनका ये भी आरोप है कि सरकार बड़े व्यापारियों के साथ मिलकर आढ़तियों का वजूद खत्म करना चाहती है कि किसानों की दलील है क कि लोकतंत्र में हर किसी को अपना विरोध जताने का हक है पिछले कई दिनों से किसान केंद द्वारा लगाये गए विध्यक का विरोध कर रहे हैं